Welcome to my YouTube channel. मैं सुनीता गोयल कुक विद लव में आपका स्वागत करती हूँ। बहुत हो गया मीठा खाना, तो चलो अब कुछ स्पाइसी ट्राई करते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने दो आलू लिए हैं बड़े साइज़ के, इनको मैंने धो लिया था अच्छे से। अब मैं इनका छिकल रिमूव कर लेती हूँ और मैं फिर से इनको धो लेती हूँ। धोने के बाद इनको हम स्लाइसिस में कट करेंगे, जैसे हम बाज़ार में फिंगर वगैरह खाते हैं ना, ठीक उसी तरह से लंबे लंबे स्लाइसिस में हमें कट करना है। आलू बड़े लें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि इसके स्लाइसिस थोड़े बड़े बड़े बनेंगे। इस तरह से हमें अपने स्टिक टाइप्स में आलू कट कर लेना है। इनको चार से पाँच बार इनका जो एक्स्ट्रा स्टार्च है वो निकालने के लिए हम धो लेते हैं, तीन से चार बार। इसी तरह के हमें आलू चाहिए। इधर हम कढ़ाई में इनको बॉईल कर लेते हैं। कढ़ाई में पानी हमने गर्म होने रख दिया है, थोड़ा सा नमक डाला है। पानी बॉईल होने के बाद हमें फिफ्टी परसेंट आलूओं को कुक कर लेना है। जैसे ही फिफ्टी परसेंट कुक होंगे हम इन्हें निकाल लेंगे किसी जाली वाली प्लेट में। ज़्यादा कुक नहीं करना है, नहीं तो ये टूट जाएंगे। इनका पानी निकल जाए ऐसी प्लेट हमें लेनी है। इधर हम कॉर्न स्टार्च लेंगे, चार चम्मच भर के हमने ये अरारोट है नॉर्मल वही, इसमें हम थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे। अगर किसी तरह से हमारे आलू ड्राई हो जाते हैं तो उनके ऊपर थोड़ा सा पानी छिड़क लें, और नहीं तो उनको ड्राई होने से पहले ही हमें कॉर्न कॉर्नफ्लावर अप्लाई कर देना है इस तरह से, ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। अगर ड्राई हो जाएंगे तो फिर ये नहीं चिपकेंगे, इस बात का ध्यान रखें आप। बहुत ही इजी तरीके से ये देखिए इनकी कोटिंग हो चुकी है अरारोट की। अब हम क्या करते हैं, इनको डीप फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई हमने ऑयल डाल के पहले से गर्म होने रख दी थी। इनको हमें हाई फ्लेम पर तलना है इस तरह से, बहुत ही इजी तरीके से बिल्कुल बाज़ार के जैसे क्रंची बनके तैयार हो गए हैं। अब हम इधर कढ़ाई फिर से गरम करेंगे ऑयल डाल के। उसमें पंद्रह से बीस कली हमने लहसुन की डाली है और एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज को स्लाइसिस में कट किया है, बड़े-बड़े स्लाइस किए हैं और ट्रांसपेरेंट होने तक इनको हम भून लेते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च, उसको भी मैंने प्याज के जैसे ही कट कर लिया है बड़े-बड़े स्लाइस में। अब हम डालेंगे इसमें सॉस। एक चम्मच भर के मैंने सोया सॉस लिया है, एक चम्मच विनेगर लिया है, एक चम्मच चिली सॉस लिया है मैंने, एक चम्मच मैंने टमाटो केचप लिया है, सॉस भी ले सकते हैं आप। एक चम्मच भर के मैंने ये मोमोज की जो चटनी होती है उसको लिया है, आप इसकी जगह पे शेजवान चटनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। दो चम्मच भर के मैंने कॉर्नफ्लावर लिया है, इसको पानी में घोल लिया था, इसको डाल देते हैं। दो मिनट के लिए इसको कुक कर लेते हैं। ये देखिए कितना थिक हो गया है। अब हमने जो फिंगर फ्राई किए थे उनको भी इसमें ऐड कर देते हैं, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हनी चिली पटेटो बना रहे हैं तो एक चम्मच हमें हनी डालना है इसमें।
ये ना सोचिए कि मीठा होगा, बहुत ही टेस्टी फ्लेवर आएगा। तो ये देखिए हमारे हनी चिली पटेटो बन के तैयार हो गए हैं। ये सफ़ेद तिल थोड़े से अप्लाई कर देती हूँ मैं इसके ऊपर। और ट्राई ज़रूर करिए मेरे तरीके से। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।